क्या आप दुखी हैं? क्या आपकी बीमारी आपको लंबे समय से घेरे हुए हैं? क्या आपके जीवन में असफलताएँ हैं?
Check.
क्या आप निराश हैं?
Hallelujah.
क्या आप हताश हैं? क्या आपकी परिस्थितियों ने आपको तोड़ दिया है?
Hallelujah. Hallelujah.
क्या आपके बच्चों की बीमारियों ने आपको तोड़ दिया है? क्या आपकी अपनी बीमारियों ने आपको तोड़ दिया है? क्या आप अपने व्यापार में नुकसान उठा रहे हैं? अपनी नौकरी से हाथ धो बैठे हैं? क्या आपकी शादी नहीं हो रही? क्या आपको विदेश जाने की इच्छा है, रास्ता नहीं खुल रहा? किन बातों से आप परेशान हैं? मेरे अजीजों, सफलता को प्राप्त करना चाहते हैं, इस किनारे से उस किनारे जाना चाहते हैं, नहीं जा पा रहे। कई बार कई बार प्रयास किया है, लेकिन दो नंबर चार नंबर से असफलता आ जाती है। क्यों? इस सारे प्रश्नों का उत्तर, क्यों ऐसा हो रहा मेरी लाइफ में? क्यों ऐसा लाइफ में मेरे हुआ? आपके बच्चे के अंदर कोई परेशानी है कि आपके पास एक प्रश्नवाचक चिन्ह आ जाता है, क्यों? वाई वाई वाई? इस वाई का जवाब लेकर आज शाम ये बंदा यहां खड़ा है। आपको चाहिए जवाब? आपकी निराशाओं का, आपकी असफलताओं का, आपकी बीमारी आपको दुष्टात्मा क्यों परेशान कर रही है? आप में से बहुत सारे भाई यहां बैठे हुए हैं, बहनें बैठी हुई हैं, कुछ गंदी आदतों के शिकार हैं, जवान गंदी आदतों के शिकार हैं। जैसा अभी हमने इस जवान की गवाही को सुना, छोटी सी उम्र में नशे का आदत हो गया, नशे की आदत से बाहर आना चाहता था, नहीं आ पा रहा था। आप में से बहुत से भाई हैं यहां पर जो शराब छोड़ना चाहते हैं, नहीं छोड़ पा रहे, गुटखा छोड़ना चाह रहे हैं, नहीं छोड़ पा रहे। एक ऐसा दलदल है व्यभिचार जिसमें फंस गए हैं, किसी ने चुंगल में फंसा लिया है आपको, किसी ने जाल बिछाया और आप उस जाल में बिछ पकड़े गए हैं या फंस गए हैं, दलदल और कीच में फंसे हुए हैं। जितना निकलने की कोशिश कर रहे हैं उतना धंसते चले जा रहे हैं। अगर इस प्रकार की समस्याओं में से होकर आप और आपका परिवार गुजर रहा है, आपका पड़ोसी गुजर रहा है, मेरे पास आपके लिए गुड न्यूज है। हालेलुया। मेरे पास आपके लिए गुड न्यूज है। ताली बजाना है तो जोरदार ताली बजाइए। आपके पास, आपके लिए मेरे पास एक समाचार है। आपकी समस्याओं का समाधान मेरे पास है। क्या आप लेना चाहते हैं? आमीन। हालेलुया। आप टीवी देखते हैं? बहुत सारे लोग टीवी देखते हैं। एक बहुत बढ़िया एक ऐड आता है, दाढ़ में दर्द है, एक लड़की निकल के आती है, क्या हुआ? ओ, क्या आपके टूथपेस्ट में नमक है? क्या आपके टूथपेस्ट में नमक है? मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आपकी जिंदगी में नमक है? नमक है तो फिर नमकीन होना चाहिए। हालेलुया। आज शाम मैं आपको कुछ बातें बताऊंगा, निकाल के हम पढ़ेंगे यूहन्ना रचित सुसमाचार, जो किताब नीली नीली मैं आपको देता हूं ना, उसी में है। यूहन्ना का छठा अध्याय और उसके 16 पद से 21 पद तक। देखिए, मैं बोलता हूं ना कि ये जो किताब हम आपको देते हैं आते ही, इस किताब में ही समाधान है, लेकिन आप इस किताब की वैल्यू नहीं समझते ना, क्योंकि फ्री मिलती है, उपहार है ना, उपहार को ले जाके घर रख देते हैं। अरे इसको खोलो, इसको खोलोगे तो प्रकाश आएगा, प्रकाश आएगा, समस्याओं का समाधान आएगा, अंधकार जाएगा। लेकिन आपका प्रॉब्लम है, आप इसे खोलते नहीं हो। क्यों? ये विदेशी किताब है, ये विदेशी प्रभु की किताब है। दिमाग में कचरा भरा हुआ है। क्या भरा हुआ है? कचरा। क्या समझते मालूम है? ओ, ये ईसाइयों का पुस्तक है। अरे ना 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 ना, पड़ोसी को बोलो ना ना, ये मेरे लिए है, ये आपके लिए है। हालेलुया। क्योंकि प्रभु बटा हुआ नहीं होता, प्रभु मानव जाति का प्रभु है। हिंदुस्तान का प्रभु अलग, अमेरिका का प्रभु अलग, ऐसा नहीं है भाई, पृथ्वी का प्रभु है। जहां तक पृथ्वी पर मनुष्य रहता है, मानव जाति का प्रभु है। आमीन। तो यहां देखते हैं आप क्या लिखा हुआ है, जरा पढ़ेंगे बेटे।
जब संध्या हुई,
जब संध्या हुई, शाम हो गई, आपकी जिंदगी में भी शायद सफेद बाल आ गए हैं। सफेद बाल संध्या को बताता है, ठीक है ना। संध्या हो गई मतलब ढल रहा है, दिन ढलने वाला है। जब संध्या हुई तो क्या हुआ?
तो उसके चेले झील के किनारे गए।
तो उसके चेले कहां गए? झील के, बोलो झील के किनारे गए। झील के किनारे काय को गए? नाव में बैठकर उस पार जाना है। लक्ष्य क्या है? लक्ष्य क्या है? उस पार जाना है। बच्चा स्कूल क्यों जाता है? पढ़ाई करना है, ग्रेजुएट होना है, अंधकार को मिटाना है, आगे बढ़ना है, कुछ और बन के ऊपर ऊपर जाना है, इसलिए तो स्कूल जाता है बच्चा। झील के किनारे चेले पहुँच गए और चेलों के पास झील के किनारे गए तो क्या हुआ पढ़ो।
और नाव पर चढ़कर
काई पे चढ़ गए, काई पे चढ़ गए, बोलो नाव पे चढ़ गए। कौन चढ़ गए? यीशु मसीह के चेले। आगे बेटा, झील के पार।
झील के पार कफरनहूम को जाने लगे।
एक लक्ष्य क्या है? कफरनहूम शहर, एक अन्य शहर जाना है। जो झील के इस पार से उस पार है, उस पार जाना है और लक्ष्य यह है कि वहाँ जाकर कुछ करना है। और जब इस प्रकार का लक्ष्य आप और आपके परिवार ने या आपने अपने जीवन में डिसाइड किया, लेकिन आप उस लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं। कई सालों से बिजनेस में मेहनत कर रहे हैं, कई सालों से अपने और अपने परिवार को उपले पानी लाना चाह, उपले पानी समझते हैं ना आप? मारवाड़ी बोल रहा हूं, प्योर मारवाड़ी बोल रहा हूं। उपले पानी आना चाहते पर आ नहीं पा रहे। क्या आप मेरे साथ हैं? क्या आप यहाँ हैं? सुनिए क्या लिखा है यहाँ पर, कफरनहूम में जाने लगे और उस समय क्या हो गया?
अंधेरा हो गया था।
क्या हो गया? हालेलुया। हमारे जीवन में क्या आ गया? संध्या से अंधेरा हो गया। संध्या से पहले संध्या थी, शुरुआत संध्या को करी, सोचा सुबह उस पार लग जाएँगे, लेकिन रात में क्या हो गया? अंधेरा हो गया। आज बहुत सारी जिंदगियों में अंधेरा है, आज बहुत सारे परिवारों में अंधेरा है। अंधकार में आप चल रहे हैं, अंधकार को अंदर जीवन जी रहे हैं, अंधकार आपका पीछा नहीं छोड़ रहा है। आप अंधकार की शक्तियों से परेशान हैं। अंधकार की शक्तियों का मतलब है नकारात्मक पावर, नेगेटिव बातें, नकारात्मक सोच। सफलता मिलेगी नहीं मिलेगी, चप्पू तो चला रहा हूँ, काम बनेगा या नहीं बनेगा। ऐसे समस्याओं में से आप मेहनत कर रहे हैं, बहुत मेहनत करते हैं। आज मैं आपको बताना चाहता हूँ, इस भीड़ में इतने ऐसे लोग बैठे हुए हैं जो अपने परिवार को ऊपर लाने के लिए रात और दिन पसीना बहा रहे हैं, लेकिन तिल बढ़ रहा है ना राई घट रहा, कुछ भी नहीं हो रहा। अगर इस अनुभव में आप यहाँ बैठे हैं आज शाम, आपके लिए मेरे पास एक गुड न्यूज है, मेरे पास आपके लिए एक शुभ संदेश है।
हालेलुया,
हालेलुया। और आप इस सब संदेश को सुनने के बाद मैं विश्वास करता हूँ आनंदित होकर के यहाँ से जाएँगे। हालेलुया।
हालेलुया, आमीन,
मेरे जीवन का लक्ष्य ही है कि मैं हमेशा एक बात बोलता हूँ, मुरझाए हुए चेहरे पर एक मुस्कान लाना, यही तो मेरा काम है।
हालेलुया।
हालेलुया। सर्कस में जोकर का कोई काम नहीं होता भाई, सर्कस में जोकर का कोई काम नहीं होता, वो हर जगह फड्डे में टांग अड़ाता रहता है। आपने देखा होगा ना, जो भी कोई कलाकार आता है उसकी तरह वो भी कुछ कुछ करके केवल वो क्या करता है, आपके मुरझाए हुए चेहरे पर हंसी लाना चाहता है। समझ लो मैं भी वही एक बंदा हूं, और जब तक नहीं आएगी ना छोड़ूंगा नहीं। जब तक आपके जीवन में खुशी नहीं आएगी मैं भी छोड़ने वाला नहीं हूं। तो बात यह है कि वहां क्या आ गया? अंधेरा हो गया। अब इस अंधेरे में भी ये क्या कर रहे हैं मालूम है? नाव में बैठे हुए हैं और नाव चला रहे हैं। क्या आप मेरे साथ हैं? कईयों का प्रॉब्लम है, कई लोग मतलब चप्पू चलाते चलाते परेशान हैं। पता क्यों? एक प्रॉब्लम यह है कि नाव जो है किनारे पे लाकर जब नाविक खड़ी करता है तो उसको खूंटे से बांध देता है। काई से बांध देता है? खूंटे से बांध देता है। और हम में से बहुत सारे नाविक ऐसे हैं, बहुत सारे नाव चलाने वाले ऐसे हैं, चप्पू चलाने वाले ऐसे हैं, बंधी हुई नावों पे चप्पू चलाते रहते हैं। आप इमेजिन कीजिए, आप सोचिए, एक नाव किनारे पे लाके बांध दी गई है और बंधी हुई नाव पर आप बैठ गए सब, और चलो जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ, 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 हाँ। पूरी रात how how कर रहे हैं आप। सुबेरे हुआ तो आंख खुली तो पता चला वहीं खड़े हैं। चप्पू जरूर चलाया रात भर। आज बहुत सी जिंदगियों में, आज बहुत सारे परिवारों में यही एक समस्या है, एक इंच भी आगे नहीं खसक पा रहे। कारण क्या है? बंधे हुए हैं। आज आपके परिवार की नैया, आपके बिजनेस की नैया, आपकी नाव को किसी ने बांध दिया है और बंधी हुई नाव में चप्पू चलाने से कुछ नहीं होगा my dear, सिर्फ मेहनत बेकार जाएगी, मेहनत बेकार जाएगी। आओ पहले हम मिलकर अपनी बंधी हुई नाव को किनारे से खोलें।
हालेलुया।
हालेलुया। अब ये नाव बंधी हुई काई से है वो बता दूं थोड़ा। हमारी विचारधाराओं से, रीति रिवाज, कस्टम सिस्टम, तू ऊंची जात का मैं नीची जात का, ये बहुत सारी बातें इसने हमें क्या करके रखा हुआ है, बांध दिया है। और बंधी हुई नाव में चप्पू चलाने से सफलता नहीं आएगी। आओ हम अपनी बंधी हुई नाव को सबसे पहला काम करें, खोलें। खुल जाओगे तो आगे बढ़ जाओगे, नहीं खुले बंधे रहना चाहते हो तो बंधे रहो, चप्पू चलाते रहो, जिंदगी गुजर जाएगी।
आमीन।
एक दिन शमशान पहुंच जाओगे, कुछ नहीं होगा। जिसने अपनी नाव खुलवाई है, ध्यान से सुनिए, जिसकी नाव खोली गई है उसका बेड़ा पार हुआ है।
हालेलुया।
पहली बात, पहली बात, बंधी हुई नाव कभी आगे नहीं बढ़ सकती। आप जिस सोच से बंधे हुए हो, अपनी गलत सोच को निकालो अपने जीवन से और फिर आगे बढ़ने की कोशिश करो। जरूर किनारा मिलेगा, जरूर मंजिल मिलेगी, जरूर सफलता आएगी आपकी लाइफ। बंधी हुई नाव कभी नहीं पार हो सकती है। वहाँ लिखा है अंधेरा हो गया, और अंधेरा हो गया उसके बाद एक और प्रॉब्लम वहाँ पर थी। क्या प्रॉब्लम थी?
और यीशु अभी तक उनके पास नहीं आया था।
उस नाव में कौन नहीं था?
यीशु।
बोलो, उस नाव में यीशु नहीं था। अरे उस जिस नाव में यीशु हो उसे दुनिया की कौन ताकत रोक पाएगी?
हालेलुया।
हालेलुया। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम नंबर वन, नाव बंधी हुई है। प्रॉब्लम नंबर टू, उस नाव में प्रभु नहीं है। आपके परिवार में प्रभु नहीं है। अंधकार ने घेर रखा है पूरे परिवार को, पूरी परिवार के दिमाग और सोच को बाँध के रखा हुआ है। नकारात्मक सोच, नकारात्मक बातें, हो ही नहीं सकता। मैं एक बात बोलूं, जो मनुष्य से नहीं हो सकता वो मेरे परमेश्वर और आपके परमेश्वर से हो सकता है। And I tell you, nothing is impossible before your God. आपके परमेश्वर के सामने कुछ भी, कुछ भी, कुछ भी मुश्किल नहीं है। हालेलुया। जिन बातों से आप परेशान हैं उसका समाधान यही है, आपकी नाव में टटोलो, आपके नाव में टटोलो, आपके परिवार में टटोलो, आपके जीवन में टटोलो, क्या यीशु आपकी नाव में है? आपको दर्द क्यों है दाढ़ में? क्योंकि कॉलगेट में और या आपके पेस्ट में नमक नहीं है। नमक वाला इस्तेमाल करोगे कीड़ा नहीं लगेगा ना। हालेलुया। जिस नाव में यीशु होगा, दुनिया का कोई अंधियारा, दुनिया की कोई ताकत उसे उस किनारे से जाने से रोक नहीं पाएगी। ध्यान रखना, मेरी नाव में 26 साल से यीशु बैठा है।
हालेलुया।
क्या? और कोई, कई लोगों ने कोशिश की रोकने की, रुकी नहीं है, बढ़ती ही जा रही है।
Amen, amen.
Hallelujah. And nobody can stop. कोई रोक भी नहीं पाएगा, क्योंकि मेरी नाव में यीशु है। हालेलुया। मेरी नाव में कौन है? हाँ, ये तो आपको तो पता नहीं चलता है, आप लोगों को जो आप साधारण लोग हैं ना, और आप लोगों को पता नहीं चलता है। ये तो उनसे पूछो जो दुष्ट आत्मा से ग्रसित बहनें हैं ना, उनके सामने जब मैं खड़ा होता हूं, मैं बोलता हूं इधर देख, तो उन्हें मैं नहीं दिखता हूं, मेरे अंदर यहूदा का शेर दिखता है।
हालेलुया।
क्यों? सुखी सुखी हो गई ना? आमीन। मैं नहीं दिखता हूं उन्हें, क्योंकि मैं तो आपके समान इंसान हूं, मेरे से क्या डरेगी? लेकिन डरती है क्योंकि मेरे अंदर कुछ और दिखता है। उस दिखने वाले का नाम है यहूदा का शेर। हालेलुया। आप मत समझना वो मुझसे डरती है, अरे मेरे से क्या डरेगी, मैं तो आपके समान ही इंसान हूं। लेकिन मेरे अंदर जो रहता है ना, मेरे अंदर जो है, मेरी नाव में जो है, मेरे रथ में जो है, वो भारी पड़ता उस पर। Hallelujah, hallelujah. वहां लिखा हुआ है कि वो
यीशु अभी तक उनके पास नहीं आया था।
यीशु अभी तक उनके पास नहीं था। आज शाम एक प्रश्न के साथ आगे बढ़ूंगा, क्या आपके पास यीशु है? क्या आपकी नाव में यीशु है? क्या आपके रथ में प्रभु है? क्या कोई है जो आपको समझाए कि आपको किस प्रकार से आगे बढ़ना है? आपके घर की समस्या का समाधान क्या होगा? भूत कैसे निकलेगा? बंधन से कैसे बेटियां आजाद होंगी? कैसे आप दुष्ट आत्माओं से आजाद होंगे? कैसे आप शराब से आजाद होंगे? कैसे कैसे कैसे? कौन बताएगा आपको? आपको चाहिए एक गुरु की जरूरत है। हाँ जी, किसकी जरूरत है आपको? एक मेंटर की जरूरत है, एक गुरु की जरूरत है जो आपको रास्ता दिखाए। Hallelujah, hallelujah. आज आपको भी एक सच्चे गुरु की जरूरत है। किसकी जरूरत है? गुरु जब आता है ना तो अंधेरा मिटता है, ध्यान रखना। गु प्लस रू, उसका मतलब ही अंधकार को मिटा देने वाला। मैं आपको बताना चाहता हूं, आज शाम में आपकी एक ऐसे गुरु से मुलाकात कराना चाहता हूं। गुरुओं का गुरु यीशु गुरु है। मैं नहीं कह रहा आप मुझे गुरु बनाओ, पर एक गुरु है जिसका नाम यीशु है। हालेलुया। एक जवान लड़का यीशु के पास आया और उसने कहा, हे उत्तम गुरु, मेरा प्रश्न है, मैं कुछ प्रश्नों के साथ आया हूं। और प्रभु ने उसके सारे प्रश्नों का उत्तर दिया। हालेलुया। आपके जितने प्रश्न हैं उनका उत्तर गुरुओं के गुरु यीशु के पास है। हम सबका गुरु है वो, मेरा भी गुरु वो है। आमीन। उसके बाद क्या लिखा है ब्रदर, आगे पढ़िए। यीशु उनके पास नहीं आया था और क्या चल रही थी?
आंधी के कारण,
एक और प्रॉब्लम चल रही थी। क्या, कौन सी प्रॉब्लम?
आंधी।
पहले अंधेरा, फिर आंधी, करेला और नीम चढ़ा, करेला और नीम चढ़ा। समस्या पर समस्या। बोलो समस्या पर समस्या, जोर से बोलो ना, समस्या पर समस्या। यहां सिचुएशन क्या दिख रही है? एक समस्या अभी गई नहीं है, दूसरी और आकर के खड़ी हुई है। Hallelujah, hallelujah. एक समस्या जाती नहीं है, आपकी लाइफ में भी ऐसा ही है। एक समस्या जाती नहीं है और उससे पहले दूसरी दस्तक दे देती है, दूसरी जाती नहीं है, तीसरी आके लाइन में खड़ी रहती है। और आप उन समस्याओं को भगाते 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 मेरे तरह सफेद बाल हो गए।
परेशान हैं आप। अगर आप परेशान हैं, मेरे पास आपके लिए गुड न्यूज है। आमीन। आगे बढ़िए ब्रदर।
आंधी के कारण
आंधी के कारण,
झील में लहरें उठने लगी,
आंधी तो थी और आंधी की वजह से झील में लहरें उठने लगी।
लहरें उठने लगी।
लहरें हमेशा, एक बात ध्यान रखना, हमेशा लहरें लोगों को रोकती है। परिस्थितियाँ बता रहा है, लहरों का मतलब है परिस्थितियाँ। परिस्थितियाँ जब आपके विपरीत हो, आगे बढ़ने की इच्छा हो, लेकिन आंधी और तूफान हो और लहरें उठने लगे, आप क्या करेंगे? आप क्या करेंगे? आप कैसे बचेंगे? आपका लक्ष्य कैसे पूरा होगा? आपका उद्देश्य कैसे पूरा होगा? आप कैसे इस किनारे से उस किनारे जाएँगे? कैसे असफलता को सफलता में, कैसे निराशा को आशा में, और कैसे गरीबी को समृद्धि में बदलेंगे? कैसे गंदी आदत पर विजय को प्राप्त करेंगे? लहरें आपके विपरीत हैं। जब लहरें विपरीत हैं, आंधी चल रही है और नाव में चप्पू चलाया जा रहा है, नाव एक इंच भी आगे खसकेगी नहीं, यानी सफलता के कोई चांस, किरण नजर नहीं आ रही। चलिए आगे बढ़िए।
जब वो खेते खेते
जब वो खेते खेते,
तीन चार मील के लगभग निकल गए,
बोलो खेते खेते, बोलो खेते खेते, खेते खेते का मतलब समझते आप?
खेते खेते।
दिन और रात मेहनत, दिन और रात चप्पू चलाना, दिन और रात जैसे घानी का बैल काम करता रहता है बिना रुके, वैसे ही इंसान काम करता रहता है। काई के लिए? अपने परिवार के लिए, अपने परिवार की उन्नति के लिए, उपले पानी आने के लिए, ऊपर आने के लिए, उन्नति करने के लिए। हालेलुया। खेते खेते परेशान हो गए। आज आप में से बहुत सारे लोग यहाँ बैठे हुए हैं, अपनी बीमारी का इलाज कराते कराते, यानी खेते खेते परेशान है। सब कुछ खाली हो गया है, कुछ भी बचा नहीं है। और मैं आगे हमेशा ये बोलता हूँ, अगर आपका इलाज किसी डॉक्टर के पास होता है, किसी जगह पर होता है, आप वहाँ जाइए और पहले अपना इलाज वहाँ कराइए। मेरे पास उस समय आइए जब पंखे से लटकने की नौबत आ जाए, आप बिल्कुल फक्कड़ हो जाएं, आपके पास फूटी कौड़ी भी नहीं रहा है, तब मेरे पास आना और मैं आपको गुरुओं के गुरु से मिलाऊंगा और मेरा गुरु आपको जीरो से वापस हीरो बनाएगा।
हालेलुया, आमीन, आमीन,
और कईयों को बना चुका है, कईयों को बना चुका है।
प्रेज़ the Lord.
Hallelujah, hallelujah. कुछ लोग मेरे को बोलते, मेरे विषय में भी बोलते लोग, लूटता है। अबे लूटे हुए को क्या लूटूं, मैं तो खाली वाले को बुलाता हूं। मैं किसको बुलाता हूं? जो बिल्कुल, इधर देखिए, इधर देखिए, होने दीजिए, वो, वो हो रहा है। खाली वाले को बुलाता हूं भैया, जो बिल्कुल खाली हो गया है, जिसके पास कुछ भी नहीं है देने को। प्रभु यीशु मसीह ने एक बात बोली, पढ़िए यशायाह 55 1 2 3 आयत। देखिए वहां क्या लिखा है, पढ़ो 55 1 2 3।
ओ सब प्यासे लोगों,
ओ सब प्यासे लोगों,
पानी के पास आओ,
किसके पास आओ? पानी के पास आओ। और
और जिनके पास रुपया न हो
जिसके पास रुपया नहीं हो, डोंट वरी, तुम भी आ जाओ, तुम भी आ जाओ, तुम भी आ जाओ और मोल ले लो।
तुम भी आकर मोल लो। हालेलुया,
आमीन। पैसा नहीं है आपके पास ना, आपके छुटकारे के लिए, आपके छुटकारे के लिए, आपके बेटे की चंगाई के लिए, आपकी छुटकारे और चंगाई के लिए, आपके बंधन टूटने के लिए, आपका इलाज कराने के लिए आपके पास पैसा नहीं है, कोई बात नहीं। मेरे प्रभु यीशु मसीह ने आपके लिए कीमत पहले ही चुका दी है।
हालेलुया,
हालेलुया। आपकी बीमारी की कीमत चुका दी गई है।
प्रेज़ the Lord, आमीन,
जिनके पास पैसा नहीं है, रुपया नहीं है, धन नहीं है, दौलत नहीं है, कुछ भी नहीं है, दिल तो है ना। बोलो किसको, कौन कौन दिल लेके आया आज? लाए ना, बस वो दिल दे दो बस।
हालेलुया,
हालेलुया। एक बहुत ही अच्छा गीत है, तेरे दिल के द्वार पर यीशु खटखटाता, खोलो तुम दरवाजा, वो है आना चाहता, आना चाहता वो है, हाँ हाँ तेरा ही मेहमान आज। क्या आप उसे अपना मेहमान बनाएंगे? क्या आप उसके लिए अपने हृदय की हुंडी अंदर से जो बंद करी हुई है ना हुंडी, उसको खोलेंगे? आपने हुंडी खोली और वो अंदर आएगा। हालेलुया। प्रभु के वचन में लिखा है, देख मैं शीघ्र आने वाला हूं और हर एक के लिए मेरे पास प्रतिफल है, मैं दूंगा।
हालेलुया,
हालेलुया। वो प्रभु के वचन में लिखा है, देख मैं तेरे दिल के द्वार पर खड़ा हुआ खटखटाता हूं, यदि तू द्वार खोलेगा, यदि तू द्वार खोलेगा। आज कंडीशन क्या है? If you open the door. कौन सा दरवाजा?
घर का नहीं, पहले दिल का खोल। जब दिल का खुलेगा तो घर का भी खुलेगा, और घर का भी खुलेगा तो बटुआ भी खुलेगा, सब कुछ खुल जाएगा रे। हालेलुया। पहले कौन सा दरवाजा? बोलो दिल का दरवाजा। वो कहाँ आना चाहता है? सबसे पहले वो आपके दिल में आना चाहता है, वो आपके जीवन में आना चाहता है, उसके बाद वो आपके परिवार में आना चाहता है, वो आपकी नाव में आना चाहता है, वो आपके रथ में आना चाहता है। हालेलुया। काई को आना चाहता है रे? चोर तो केवल चोरी करने आता है, घात करने आता है, नाश करने आता है, परंतु यीशु कहता है मैं इसलिए आना चाहता हूं कि तुझे खुशियों का जीवन दूं, बहुतायत का जीवन दूं, फ्लोरिश करूं, समृद्धि लाऊं तेरे लाइफ में।
हालेलुया, आमीन।
चाहिए? पड़ोसी को पूछो चाहिए? चाहिए क्या? पूछो पड़ोसी को, पूछो चाहिए क्या? तो खोल दे हुंडी, दरवाजे को जो सख्त करके बंद करा हुआ ना, कुंडी लगा के अंदर से, उसको अंदर से खोल और बोल, प्रभु I am ready, I am ready. मैं खेते खेते परेशान हो गया हूं, पढ़ते पढ़ते परेशान हो गया हूं, नौकरी करते करते परेशान हो गया हूं, बिजनेस करते करते परेशान हो गया हूं, जीवन साथी ढूंढते ढूंढते परेशान हो गया हूं, बीमारी का इलाज कराते कराते परेशान हो गया हूं, बंधनों से आजाद होने के लिए इधर उधर भटक रहा हूं, आजादी के लिए मैं परेशान हो चुका हूं। खेते खेते अगर आपकी जिंदगी परेशान हो चुकी है, आज शाम आपके लिए गुड न्यूज है। वो अंदर आना चाहता है, वो आपको पार लगाने आना चाहता है, वो आपका बेड़ा पार करने आना चाहता है।
या
हालेलुया, हालेलुया।
देख, मैं द्वार पर खड़ा हुआ खटखटाता हूं,
देख, मैं द्वार पर खड़ा हुआ खटखटाता हूं, यदि कोई मेरा शब्द सुनेगा।
यदि कोई मेरा शब्द सुनकर,
आज शाम यदि आप उसका शब्द सुन रहे हो, बाइबल का परमेश्वर कहता है अपने मन को कठोर मत करना, खोल देना द्वार,
हालेलुया,
खोल देना द्वार, बेड़ा पार हो जाएगा।
आमीन,
हालेलुया। आगे पढ़ना भाई, क्या लिखा है?
शब्द सुनकर द्वार खोलेगा तो मैं उसके पास भीतर आकर उसके साथ भोजन करूंगा
आगे आगे। मैं भीतर आऊंगा, उसके साथ रहूंगा, भोजन करूंगा और वो मेरे साथ रहेगा।
और वह मेरे साथ।
वहां से वापस आइए यूहन्ना छठे अध्याय में, जहां हमने छोड़ा था कि हम खेते खेते चेले परेशान थे, और जब वो खेते खेते परेशान थे तो एक शख्सियत वहां पर आई, उनका गुरु उनके पास आया, उनको बचाने के लिए आया, उनको इस किनारे से उस किनारे लगाने आया, वो बेड़ा पार करने आया।
जब वे खेते खेते, हालेलुया,
हालेलुया।
हालेलुया,
पढ़िए भाई क्या लिखा है।
तीन चार मील के लगभग निकल गए।
कितने मील चल गए खेते खेते? कितना?
तीन चार मील।
तीन चार मील। अभी ये तीन चार मील क्या है मालूम है? आधी दूरी भी तय नहीं हुई है। जीवन में कई बार आप खेते खेते परेशान हो, सफलता ढूंढ रहे हो, नहीं मिल रही है, कारण मैंने बताया, नाव बंधी हुई है। दूसरा कारण मैंने बताया, नाव में प्रभु नहीं है। प्रॉब्लम की जड़ यह है, नाव में प्रभु नहीं है, परिवार में प्रभु नहीं है। परिवार में शराब है, शराब है, शराब है, शराब है, और वही शराब आपके घर को बर्बाद कर रही है, शराब ला रही है आप में। परिवार टूट रहा है, पत्नी धमकी दे रही है, पति धमकी खा, खा रहा है, आपस में लड़ाई और झगड़े हैं, क्रोध और विरोध और विधर्म है, सुख संपत्ति नहीं है, शांति नहीं है। खेते खेते क्या हो गया है, कभी कभी पत्नी परेशान है, कभी पति परेशान है। मैं आपकी परेशानियों को दूर करने के लिए आज शाम आपको संदेश देना चाहता हूं। एक ही चीज आपके जीवन को दूर कर सकती है, आपका बेड़ा पार कर सकती है, अपनी नाव में प्रभु को बुला लो।
आमीन।
This is the answer, this is the good news, this is the good news. कोई बकरा नहीं देना है, कोई मुर्गा नहीं देना है, कोई सोना नहीं देना है, कोई चांदी नहीं देनी है। छोटा सा क्या, छोटा सा दिल। दिल के पैसे लग रहे क्या? है जी, दिल पता नहीं कहां कहां दे देते हैं, जहां देना चाहिए वहां। पास्टर जी, जहां देना चाहिए वहां नहीं दे रहे, पता नहीं कहां कहां। आज ये छोटा सा दिल यीशु को दे दीजिए। पढ़िए ब्रदर आगे, आमीन। पढ़िए।
तो उन्होंने यीशु को झील पर चलते,
यीशु को झील के ऊपर चलते हुए देखा। कौन आ रहा है बचाने?
यीशु,
कौन आया है? कौन दिख रहा है? कौन दिख रहा है?
यीशु,
हाँ, फिर क्या हुआ ब्रदर?
और नाव के निकट आते देखा।
और कहां आ रहा है?
नाव के निकट,
कहां आ रहा है? आपके परिवार के निकट आ रहा है। कौन आ रहा है? बचाने वाला। इसीलिए बोलते हैं ना, मारने वाले से ज्यादा बड़ा होता है बचाने वाला।
हालेलुया,
वो बचाने वाला आ रहा है आपके पास। क्या उस बचाने वाले को स्वागत करोगे? नाव में जगह दोगे? और या हम क्या बोलते हैं, तू हटना विदेशी प्रभु, तो फिर मेरा प्रभु है ना, आपका प्रभु है ना, ऊपर वाला है ना।
हालेलुया।
हालेलुया, हालेलुया, वो है ना, वो बेड़ा पार लगाएगा आपका। हालेलुया। अब क्या हुआ? नाव में सामने से आते हुए देखा तो क्या दिखाई दिया? एक व्यक्ति आ रहा है जिसका नाम यीशु है। पढ़ो,
और वे डर गए, डर गए यीशु से।
क्या हो गए? किससे? हाँ, जिससे डरना नहीं चाहिए उससे हम डरते। अरे वो प्यार करता आपको, उसे डरिए मत, उसका जुआ बहुत सहरा, हल्का है, हल्का है।
हालेलुया।
यीशु ने कहा है, थके मांदे लोगों मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूंगा। मेरा जुआ अपने ऊपर लो, मेरा जुआ बहुत हल्का है, मेरा जुआ बहुत हल्का है।
दिल तो आपका ही है ना, वो दे दो ना, दिल का दरवाजा खोल दो बस, वो अंदर आ जाएगा, सब कुछ ठीक कर देगा। हालेलुया। चोर तो चोरी करने आता है, लेकिन यीशु हमें जीवन देने आता है, और बहुतायत का जीवन, बहुतायत का, खुशियों का जीवन, समृद्धि का जीवन। और बाइबल बताती है फिर क्या हुआ ब्रदर, जरा पढ़िए।
परंतु उसने उनसे कहा,
परंतु वो डर गए, डर गए, बोलो डर गए, सब जने बोलो डर गए।
डर गए, डर गए।
परंतु उसने क्या कहा?
परंतु उसने उनसे कहा, मैं हूँ, डरो मत।
परंतु उसने क्या कहा? डरो मत, डरो मत, डरो मत, चुपचाप डरो मत, चुपचाप खड़े रहो और खड़े खड़े उसके काम देखो। आप तैयार हैं उसके काम देखने के लिए? वो आज शाम दिखाएगा। डरो मत। अरे क्या डरना दुनिया से, और क्या डरना लोगों से, और क्या डरना समाज से। डरना है तो केवल उससे डरो जिसे शरीर और मौत पूरा अधिकार है हमारी आत्मा पर भी। आज आगे क्या लिखा है ब्रदर, पढ़िए।
और तुरंत वह नाव,
तुरंत बोलो, तुरंत। कौन बैठ गया नाव में? कौन बैठ गया नाव में? कितने घंटों से हिलकोरे खा रही थी, मंजिल नहीं मिल रही थी। बाइबल बताती है जैसे ही यीशु नाव में बैठा, वो चेले यीशु को नाव में बैठा लेने के लिए तैयार हो गए। आज आपके लिए गुड न्यूज है, वो आपकी नाव में बैठने को तैयार है। आप तैयार है या नहीं है? आमीन।
मैन, हालेलुया,
जैसे ही देखिए, सुनिए क्या लिखा है, जैसे ही यीशु उस नाव में बैठ गया, तुरंत बोलो तुरंत, तो बोलो तुरंत, ऐसे करके बोलो तुरंत, तुरंत, इंस्टेंट, तुरंत।
तुरंत, तुरंत,
पड़ोसी को बोलो तुरंत, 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 तुरंत। क्या हुआ, क्या घटना घटी बोलो।
तुरंत वह नाव
तुरंत वो नाव उस स्थान पर जा पहुँची जहाँ मंजिल थी।
उस स्थान पर जा पहुँची।
हालेलुया।
हालेलुया,
आपकी मंजिल तक आपको पहुँचना है, आपको मंजिल चाहिए। आपकी नाव में प्रभु है कि नहीं? बाइबल का परमेश्वर कहता है तुम मुझसे अलग होकर कुछ नहीं कर सकते हो, नथिंग, कुछ नहीं कर सकते हो, लेकिन मुझमें होकर फलवंत हो सकते हो।
कुछ नहीं कर सकता। हालेलुया,
आमीन। आप फलवंत होना चाहते हैं, आप फ्लोरिश होना चाहते हैं, आप बीमारी से चंगाई पाना चाहते हैं, आप बंधनों से छुटकारा पाना चाहते हैं। आपके साथ एक सवाल है, क्या आपकी नाव में यीशु है? हालेलुया।
अगर वो टीवी पे आके पूछ सकती है कि तेरे पेस्ट में नमक है कि नहीं, तो मैं भी आपसे पूछ सकता हूं आज की शाम कि आपकी नाव में यीशु है या नहीं, आपके परिवार में यीशु है या नहीं, आपके जीवन में यीशु है कि नहीं। अगर है तो बेड़ा पार है, मंजिल आसान है। नो बॉडी कैन स्टॉप. क्या रोकेगी आंधी और क्या करेगा तूफान और क्या करेगी लहरें, क्योंकि सब उसका कहना मानती है, सब उसका कहना मानती है, सब कुछ उसके कंट्रोल में है।
हालेलुया,
कंट्रोलर हमारी नाव में आ गया है, सृष्टि का कंट्रोल करने वाला हमारी नाव में आ गया है। पांच बहनों का बंधन टूट जाएगा। हालेलुया।
हालेलुया,
यहां ऐसे ऐसे उदाहरण है, 18-18 साल से जिनको औलादें नहीं हुई, उनको प्रभु यीशु मसीह को जब उनकी नाव में आया, बच्चे लेकर घूम रहे हैं, बच्चे लेकर घूम रहे हैं।
हालेलुया,
हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया।
हालेलुया,
दुष्ट आत्माएं बोलती हम नहीं जाएंगे। अरे तू क्या नहीं जाएगी, तेरे बाप को भी जाना पड़ेगा।
हालेलुया,
हालेलुया, हालेलुया। सवाल यह है कि क्या आपकी नाव में, टटोलो थोड़ा, आपकी नाव में यीशु को कौन सा स्थान दे रखा है? है भी कि नहीं? पहली बात, है भी कि नहीं? पूछो पड़ोसी से, है भी कि नहीं? पूछो ना पड़ोसी से, है भी कि नहीं? हालेलुया। अच्छा, अगर है तो कहां है? पिछले स्थान में या आगे? प्रभु को हमेशा अपने जीवन में अगाड़ी रखना और वो भी आपको अगाड़ी रखेगा।
हालेलुया।
आमेन, आमेन, हालेलुया, हालेलुया।
सर्वशक्तिमान जीवित और महान परमेश्वर, हम धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर तेरे एक अच्छे वचन के लिए। परमेश्वर, इस वचन के द्वारा प्रभु जी हमने परमेश्वर खुदावंत जो हमारे जीवनों में आशीष को पाया परमेश्वर, उसके लिए हम आपको धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर। पिता प्रभु, इस वचन के द्वारा खुदावंत परमेश्वर तेरे लोगों के जीवन में परमेश्वर तू काम होने दे पिता परमेश्वर, और खुदावंत ताकि वो भी इस वचन के अनुसार अपने जीवन को चला सके परमेश्वर। जो शिक्षा प्रभु उन्होंने तेरे दास के द्वारा प्रभु इस वचन से पाई है पिता, वो शिक्षा में परमेश्वर वो चलने पाए और आगे तक बने रहे परमेश्वर। प्रभु तेरा धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर। धन्यवाद के साथ प्रार्थना यीशु के नाम से मांगते हैं, दया से सुन लीजिए परमेश्वर, आमीन। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें। साथ ही प्रे टावर के नंबर स्क्रीन के ऊपर दिए गए हैं और आप इसके द्वारा जो प्रार्थना के निवेदन है वो हम तक पहुंचाएं। साथ ही, अ, बैंक डिटेल वो भी स्क्रीन के ऊपर दी हुई है, जो नंबर दिए हुए हैं उन नंबरों का आप इस्तेमाल करें और आप प्रभु की सेवा में अपना बढ़ चढ़कर योगदान दें ताकि परमेश्वर के राज्य की बढ़ोतरी हो। परमेश्वर आप सभी को आशीष दे।